नमस्कार, मैं डॉक्टर लाल रत्नाकर सिंह आज आपको एक खरपतवार यानी वीड के रूप में उगने वाले अति पौष्टिक और स्वादिष्ट पौधे के विषय में बताऊंगा, जिनके बारे में अधिकांश लोगों को जानकारी नहीं है। अतः वह लोग, विशेषकर शहरी लोग, इसका उपयोग नहीं कर पाते हैं, जबकि यह हमारे आसपास के वातावरण में पाया जाता है। इन पौधों का उपयोग आदिवासी समुदाय वर्षों से करते आ रहा है और गरीब जनसंख्या को न्यूट्रिशनल सिक्योरिटी प्रदान करने में इन पौधों का अत्यधिक उपयोग होता है। प्रकृति ने इन्हें वरदान या उपहार के रूप में पैदा किया है। तो आइए हम इस पौधे के विषय में विस्तार से जानें। जैसा कि आप जानते हैं कि जो इस चैनल के सब्सक्राइबर हैं, इसके पूर्व में अमरैंथस विरिडिस, जो भाजी साग के रूप में जाना जाता है, इसके विषय में बताया गया था। और उसके बाद एक दूसरा महत्वपूर्ण साग बोहेरविया डिफ्यूजा, जो खपड़ा साग के नाम से जाना जाता था, उसके बारे में विस्तृत रूप से बताया गया था। आज हम इस चैनल पर Beng Sag के बारे में बताएंगे, जिसे Centella asiatica के रूप में जाना जाता है और यह भी एक बहुत महत्वपूर्ण वीड के रूप में लोग इसको जानते हैं। हम अपने परिवेश में खरपतवार के रूप में उगने वाले इन पौधों के बारे में, इनके औषधीय गुणों के बारे में जानें, इसलिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। चलिए आज हम जानते हैं Beng Sag के बारे में। Beng Sag को छत्तीसगढ़ में ब्राह्मी साग के रूप में जाना जाता है और यह खरपतवार के रूप में उगने वाला अति पौष्टिक और स्वादिष्ट साग माना जाता है। Beng Sag के बारे में आज इस वीडियो में हम यह बताएंगे कि यह पौधा किस प्रकार दिखता है, इसका लोकल नाम क्या है, इसे किस प्रकार खाया जाता है और इसको हम कैसे पहचानेंगे। इसके साथ-साथ इसके पौष्टिक गुणों और औषधियों, औषधि युक्त गुणों के बारे में भी हम प्रकाश डालने का प्रयास करेंगे।
इसके बारे में आगे बताने के पहले यह आवश्यक है कि इसके पोषक तत्वों के बारे में हम जान लें। जैसा कि हम जानते हैं कि सेब को अति पौष्टिक फल माना जाता है, तो अच्छा होगा कि हम इसकी तुलना, इसके पौष्टिक तत्वों की तुलना सेब से करें। तो यदि हम यह तुलनात्मक अध्ययन करते हैं तो हम पाते हैं कि प्रोटीन की मात्रा Beng Sag में सेब से तीन गुना से भी अधिक है। सेब में यह 0.60 ग्राम पर 100 ग्राम पाई जाती है, जबकि Beng Sag में यह 1.9 ग्राम प्रति 100 ग्राम होती है। कार्बोहाइड्रेट की मात्रा कम, फैट की मात्रा भी कम, फाइबर की मात्रा इसमें सेब के मात्रा से कई गुना ज़्यादा होती है, लगभग चार गुना ज़्यादा होती है। हम जानते हैं कि जो पोषक फल या सब्जियां हैं उनमें प्रोटीन ज़्यादा होनी चाहिए, जिसे यह साग पूरा करता है। फाइबर की मात्रा ज़्यादा होनी चाहिए, जिसमें भी यह साग सेब से अच्छा है। कार्बोहाइड्रेट कम होना चाहिए, फैट कम होना चाहिए। सेब की तरह इसमें भी यह दोनों कम मात्रा में पाए जाते हैं और तात्कालिक ऊर्जा भी दोनों में प्राप्त होती है। इसलिए जो अति कीमती या खर्चीला फल है उससे अगर तुलना करें तो मुफ्त में मिलने वाला यह साग कहीं अधिक पौष्टिक है। अब हम इसके मिनरल्स और विटामिन्स के बारे में अगर देखें तो इसमें कैल्शियम की पर्याप्त मात्रा पाई जाती है, आयरन की मात्रा पाई जाती है, पोटेशियम बहुत अधिक मात्रा में होता है, विटामिन ए का यह मुख्य स्रोत है, विटामिन सी भी इसमें बहुत अधिक मात्रा में होता है और विटामिन बी टू भी पाया जाता है। इस प्रकार खनिज और विटामिन ऐसे पोषक तत्वों से यह साग युक्त है। अब इसका विवरण में अगर हम जाएं तो इसे इसका बॉटेनिकल नाम Centella asiatica है, जो अम्बलीफेरी फैमिली का सदस्य है। सामान्यतः इसे लोग Beng Sag के नाम से जानते हैं, लेकिन उरांव आदिवासी लोग इसे मुखा अरका, मुंडा लोग चौके अरा और हो लोग इसे ब्राह्मी साग के रूप में जानते हैं। छत्तीसगढ़ में भी यह ब्राह्मी साग के रूप में अधिक प्रचलित है।
अब यह कहाँ पाया जाता है और कैसा दिखता है? तो जैसा कि हम जानते हैं कि यह एक खरपतवार या वीड के रूप में उगने वाला छोटा पौधा यानी हर्ब है और यह नमी युक्त, जहां पानी की मात्रा अधिक है वहां यह पाया जाता है और जमीन पर रेंगने वाला पौधा है। अब इसे कैसे पहचानेंगे? तो इसका स्टेम जो होता है, इसका तना, वो बहुत ही कोमल जमीन पर रेंगने वाला होता है और इसकी जड़ें बहुत पतली होती हैं जो इसे मिट्टी से बांधे रखती हैं। पत्तियां इसकी गहरे हरे रंग की होती हैं जो कि हृदयाकार या गोल होती हैं और इसका जो बाहरी किनारा है वो दांतेदार होता है। पत्तियों के दोनों सतहों पर रोआ होता है। इसके फूल जैसा कि चित्र में हम देख रहे हैं सफेद या पिंक कलर के होते हैं, गुलाबी रंग के, और छाते के आकार के होते हैं। फल सब सिलिंड्रिकल और कर्व्ड होते हैं और सीड अत्यंत छोटे 0.1 से 0.2 इंच के और कद्दू के आकार के यानी गोल होते हैं। अब यह किस सीजन में मिलता है और इसे कैसे खाया जाता है? यह साग पूरे वर्ष पाया जाता है। यदि जमीन पर नमी है तो नमी वाले स्थानों पर यह पूरे वर्ष मिलता है और इसकी कोमल पत्तियां और कोमल डंठल को संग्रहित किया जाता है, फ्राई किया जाता है, रोस्ट किया जाता है और विभिन्न प्रकार से इसे खाया जाता है। अब इसको खाने का पद्धति क्या है, प्रचलित पद्धतियां क्या हैं? तो हम सभी जानते हैं कि साग को जैसे बनाया जाता है, सबसे पहले साग की पत्तियां तोड़ी जाती हैं, पत्तियां और कोमल डंठल को अलग किया गया है और इनको एकत्रित करके फिर इसमें जैसे बाकी साग पालक आदि बनाए जाते हैं, प्याज टमाटर आदि दे करके, उसी तरह यह साग भी बनाया जाता है और इस तरह साग की डिश तैयार हो जाती है। लेकिन जैसा कि हम जानते हैं कि ज़्यादा पकाने से बहुत से पोषक तत्व हैं जो कम हो जाते हैं या नष्ट हो जाते हैं। तो इसके खाने की पद्धति कुछ अलग अलग प्रकार की भी है। जैसे कि हम इनकी पत्तियों को एकत्रित कर लें तोड़ करके और फिर उनकी चटनी बना लें। पत्तियों को पीस करके उनकी चटनी बना लें इस चटनी को बड़े चाव से लोग खाते हैं क्योंकि इसका टेस्ट पहले से ही कुछ खट्टा होता है और हल्का नमक देने से और स्वादिष्ट बनता है। लेकिन चटनी से इसका शरबत भी बनाया जा सकता है। पत्तियों को अगर पीस लिया जाए बिना नमक डाले तो जैसे चटनी में इसे पीसा हुआ है, एक चम्मच पिसी हुई पत्तियाँ यदि हम एक गिलास में डाल करके उसमें नींबू और शक्कर मिला दें तो इसका बहुत अच्छा शरबत बनता है, जिसे सेवन किया जा सकता है। इस प्रकार सेवन करने से इसकी, इसके पोषक तत्व नष्ट नहीं होते हैं। अब इसके औषधि युक्त गुणों पर आते हैं। तो यह पौधा आयुर्वेदिक परंपरा में सदियों से उपयोग किया जा रहा है। हमारी जो प्राचीन चिकित्सा ग्रंथ हैं, उसमें भी इसका उल्लेख मिलता है। इस पौधे की सबसे बड़ी विशेषता है कि यह हाई ब्लड प्रेशर यानी उच्च रक्तचाप पर नियंत्रण करता है। यह ब्लड को शुद्ध करता है और रक्तचाप को कम करने में मदद देता है। दूसरी मुख्य बात इसके साथ है कि यह याददाश्त को बढ़ाने में उपयोग होता है और उम्र को लंबी करने में, आपको अधिक स्वस्थ बना के निरोग रख करके ये उम्र को बढ़ाने में भी ऐसी मान्यता है कि इससे काफ़ी अधिक मदद मिलती है। अन्य बहुत ही महत्वपूर्ण है कि यह एजिंग को रोकता है। आपके वृद्ध होने की गति को रोकने में यह बहुत सहायक है, क्योंकि इसके सेवन से यह हमारी नर्व्स को और हमारे मस्तिष्क की कोशिकाओं को और अधिक शक्तिशाली बनाता है, उनको पुनर्जीवित करता है। तो इस प्रकार जो एजिंग के लक्षण होते हैं, वृद्ध होने के लक्षण होते हैं, वह काफ़ी कम हो जाते हैं। इमोशनल डिसऑर्डर जैसे डिप्रेशन आदि में भी इसके सेवन से फ़ायदा मिलता है और लेप्रोसी ऐसी बीमारी में भी इसका सेवन किया जाता है। इसमें एक स्टीरॉयड आइसोलेट किया गया है। फार्माकोलॉजिकल स्टडीज़ में भी यह प्रमाणित हुआ है कि यह स्टीरॉयड लेप्रोसी के ट्रीटमेंट में काफ़ी हद तक कारगर होता है।
सबसे ज़्यादा उपयोग अगर इस आ, साग का किया जाता है, इसकी पत्तियों का एक्सट्रैक्ट निकाल करके, तो वह है घावों के उपचार में। यदि कहीं घाव होता है तो उसको हील करने में इसकी पत्तियों का लेप लगाने में मदद मिलती है। फार्माकोलॉजिकल स्टडीज़ में यह पाया गया है कि एशियाटिकोसाइड एक इसका एक कंस्टिट्यूएंट है जो कि कोलेजन फॉर्मेशन और एंजियोजेनेसिस के द्वारा घावों को हील करने में बहुत अधिक मदद करता है। जॉन्डिस के उपचार में भी आदिवासी समुदाय सदियों से इसका उपयोग करते आया है और मान्यता है कि जॉन्डिस में भी इसका उपयोग बहुत कारगर होता है। सो, अगर हमने इसके गुणों को देखा तो हम पाते हैं कि हमारे परिवेश में स्वयं खरपतवार के रूप में उगने वाले अति पौष्टिक और स्वादिष्ट साग के बारे में न केवल हमको जानना चाहिए, बल्कि हमको इसकी जानकारी का प्रचार प्रसार भी करना चाहिए, क्योंकि ये पौधे स्वयं उगते हैं, पोषक तत्वों और औषधीय गुणों से भरपूर होते हैं और प्रकृति ने इन्हें हमें मुफ्त में उपहार या वरदान के रूप में उपलब्ध कराया है। तो यह पौधे न्यूट्रिशनल सिक्योरिटी प्रदान करने में बहुत हद तक प्रभावी सिद्ध होते हैं अगर हम इनकी जानकारी रखें और इनका उपयोग करें। Thanks for watching this video.